चंद यादव जो डुमरिया बाढ़ के रहने वाले हैं और कुंदन चौधरी जो अस्थावा नालंदा के रहने वाले हैं, उन दोनों को पकड़ा गया और उनकी तलाशी में उनके पास से कुछ सामान बरामद किए गए।
चुनाव को लेकर bihar police पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रही है। अपराधियों पर नकेल कसना patna police की भी जारी है। ऐसे में अगर बात करें तो patna police को अहम कामयाबी हाथ लगी है। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं अनिल। हथियारों के बड़े तस्कर और वांछित अपराधी के दो सदस्यों को patna police ने गिरफ्तार किया है। दरअसल ये पूरा मामला patna के एसके पुरी थाना क्षेत्र के बोर्डिंग रोड स्थित सारंग होटल का बताया जा रहा है, जहां से इन दोनों अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से हथियारों का जखीरा के साथ साथ करीब 35 जिंदा कारतूस भी बरामद किया गया है। आइए सीधे सुनवाते इस पूरे मामले पर क्या कुछ जानकारी दे रहे हैं patna सेंट्रल एसपी।
तेईस फरवरी 2024 को शाम में करीब साढ़े तीन बजे कृष्णापुरी थाना को सूचना प्राप्त हुई कि कुछ अपराधकर्मी जो है पानी टंकी बोरिंग रोड पे होटल सारंग में ठहरे हुए हैं और इस सूचना की सत्यापन एसटीएफ की टीम और हमारे थाना दोनों ने मिलकर किया, जिसमें कि फूलचंद यादव जो डुमरिया बाढ़ के रहने वाले हैं और कुंदन चौधरी जो अस्थावा नालंदा के रहने वाले हैं, उन दोनों को पकड़ा गया और उनकी तलाशी में उनके पास से कुछ सामान बरामद किए गए, जो इस प्रकार है: देसी कार्बाइन एक, जिंदा कारतूस आठ, देसी कट्टा चार, पिस्टल एक, जिंदा कारतूस पाँच, देसी पिस्टल मैगजीन दो, देसी पिस्टल की खाली मैगजीन दो, मोबाइल छः, लैपटॉप एक, मोटरसाइकिल एक और आधार कार्ड एक। तो जब पूछताछ की गई तो थाना को पता चला कि ये दोनों ही कुख्यात अपराधकर्मी रहे हैं और पूर्व में इनके विरुद्ध कई कांड दर्ज किए जा चुके हैं। फूलचंद यादव के विरुद्ध बाढ़ में दो और मोकामा में एक कांड पहले से दर्ज था और कुंदन चौधरी के विरुद्ध नालंदा थाना में एक, रहुई नालंदा थाना में एक, दनियावा थाना में एक, सोहसा सोहस राय नालंदा थाना में एक, बाढ़ थाना में एक, सालिमपुर patna थाना में एक कांड दर्ज की गई है पहले। और इस ये जो संयुक्त छापामारी एसटीएफ टीम और patna police के द्वारा की गई, इसमें हमारी ये बड़ी उपलब्धि है। इस संबंध में आपको सूचित करना था। धन्यवाद।
इसी बात है, जिस तरह से हथियारों का बड़ा जखीरा वांछित अपराधियों के हत्थे चढ़ा है, वहीं राजधानी patna में आगामी चुनाव को लेकर patna police काफी मुस्तैद नजर आ रही है। जिस कड़ी में इन हथियारों की बरामदगी patna police के द्वारा की गई है। इनके पास से एक देसी कार्बाइन, पांच देसी कट्टा और एक पिस्टल के साथ साथ करीबन दर्जनों जिंदा कारतूस को बरामद किया गया है। वहीं अब इनके नेक्सस को patna police खंगालने में जुटी हुई है। लगातार अगर देख बात करें हम तो देखा जा सकता है कि किस तरह से अपराधियों पर नकेल कसना patna police की जारी है। वहीं वांछित कुख्यात अपराधियों पर लगातार एसटीएफ और patna police की कार्रवाई भी जारी है और उसी इसी कड़ी में patna police और विशेष कार्य बल के द्वारा ये बड़ी कार्रवाई देखी गई है, जिसमें दो वांछित अपराधी हथियारों के जखीरे के साथ गिरफ्तार किए गए हैं। लगातार हमारी छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.